अध्यक्ष मोदें अध्यक्ष मोदें हैदराबाद की जो एग घटना घटित हुई है मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा और कोई दूसरा औमानिवी एक कृत्य नहीं हो सकता और अध्यक्ष मोदें सचमुच जैसा सभी मानी सवस्यों ने कहा है यह सारा देश इस घटना को लेकर समसार हुआ है सभी आहत हुए है और मैं देख रहा हूँ कि सदन में शाहे किसी भी दल्ब से समझत हुआ हूँ सबने इस घटना की जहां भरसना की है वहीं पर यह भी अपिक्षा की है इसमें जो भी अपरादी है उसे कठोर से कठोर दल्ले दिया जाना शाहिए और आप भी जानते हैं अद्यक्ष मौदे की जब नर्वया कांड हुआ था तो नर्वया कांड के बाद एक कठोर कानून बना था और लोगों ने उस समय यहमान लिया था कि साइद इस घटनाओं में काफी हद तक कमी आएगी लेकि उसके बाद भी उसी प्रकार के जो जखने क्रिट हो रहे हैं तो इस सम्मन में मैं कहना शाहूंगा अद्यक्ष मौदे कि सदन में लिया आप चर्चा कराना शाहते हो तो हमें कोई आपती नहीं होगी सारे सदन की भावनाओं को देखकर इस प्रकार की घटना के लिए जो भी जिम्मेदार है जो भी अपरादी है उनके खिलाब कठोरतन कारवाई करने के लिए जो भी प्रावीजन करना होगा यह सरकार उप्रावीजन करने को तयार है लेकिन यह आप रजक्स कि अंड़र करता है कि आप चर्चा कराना चाहते हैं चर्चा करागाएं सुझाो साथनन के आने लिए वो किसी भी सूरत में और जिखमोरे सच मुझ मैं यह कहना चाहता हूँ मिरे पासंस सब्द नहीं है कि जिन सब्दों के माद्धम से इस घर्टना की में भर्षना करें हम सभी आहत इसलिए मैं आप के उपर छोड़ता हूँ कि आप सारी सभी सदस्टों के भावनाओं से अउगत हुए हैं आप यह फैसला करें चर्चा कराना चाहते हूं तो चर्चा कराएं और जिस भी प्रकार का कशुर कानून बनाने पर सहमत ही बनेगी हम उस प्रकार का कानून बनाने को तयार हैं